Hello everyone, welcome back to my channel. मैं Mrinalini Singh आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ बहुत ही इम्पॉर्टेंट चीज़ के बारे में, तो प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा और लास्ट तक वीडियो ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पूरी जानकारी मिलेगी। और वीडियो के बाद में अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को Like कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। एंड प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, जिससे कि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो मैं आज जो बात करने वाली हूँ बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही अच्छी है कि मैं आज आपको बताऊंगी 10 फूड थिंग्स के बारे में, 10 उन फूड थिंग्स के बारे में जो हमारे लिए बहुत ही हेल्दी और न्यूट्रिशियस होते हैं। अगर हम उनको अपनी डाइट में शामिल कर रहे हैं, वो हम उनको अपनी दिनचर्या में शामिल कर रहे हैं, तो बीमारियां हमसे दूर दूर तक रहेंगी। अगर आप पहले से बीमार हो तो अलग बात है, नहीं तो फिर बीमारियाँ जल्दी से पास नहीं आती हैं। तो हम फूड थिंग्स के बारे में बात करते हैं। जो लोग नॉन वेजिटेरियन होते हैं तो उन्हें salmon fish ज़रूर खानी चाहिए। अगर आप चूज़ करते हो कि आपको कौन से फ़िश खानी है, तो जो salmon fish होती है वो बहुत ही हेल्दी होती है। जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं वो जानते होंगे इस फ़िश के बारे में। इवन मैं खुद भी वेजिटेरियन हूँ, मैं नहीं खाती हूँ, बट मैंने पिक देखी है salmon fish की कि कैसी दिखती है वो, और मैंने उसकी न्यूट्रिशियस क्वालिटीज़ के बारे में पढ़ा है, इसलिए बहुत ही हेल्दी, बहुत ही न्यूट्रिशियस होती है। तो जो लोग नॉन वेजिटेरियन होते हैं और फिश खाना प्रेफर करते हैं तो उन्हें salmon fish को अपने डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। The second thing is badam। हम सभी जानते हैं बादाम की कितनी सारी क्वालिटीज़ होती हैं, इतने सारे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं आप इसमें, बहुत सारे न्यूट्रिशनल क्वालिटीज़ होती हैं इसमें। और बादाम को भिगो कर खाना तो कितनी अच्छी बात होती है, हम सभी जानते हैं। तो हमें 5 से 6 बादाम को भिगो के, 7 से 8 बादाम को भिगो के ज़रूर खाना चाहिए, डेली अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। The next thing is kidney beans. Kidney beans के बारे में हम सभी जानते हैं, जिसको ये rajma कहते हैं, हर कोई खाता है, बट लोग शायद इसकी क्वालिटीज़ के बारे में नहीं जानते हैं। ये भी न्यूट्रिटिव वैल्यू इसकी बहुत अच्छी होती है, बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं इसमें, बहुत ही अच्छा होता है। इसमें मैग्नीशियम, फास्फोरस और कैल्शियम, प्रोटीन, आयरन, विटामिन्स, बहुत सारे मिनरल्स पाए जाते हैं। तो जो rajma होता है हमारे लिए बहुत ही हेल्दी और न्यूट्रिशियस होता है। ये हमारी आंतों के लिए भी बहुत अच्छा होता है, ये हमारे पेट के लिए बहुत अच्छा होता है, तो हमें इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। The other thing is कि चिया बीज, जानते होंगे chia seeds जो होते हैं वो भी बहुत हेल्दी होते हैं, इसमें फाइबर अच्छी मात्रा में पाया जाता है, बहुत ही हेल्दी और न्यूट्रिशियस होते हैं। अगर आप अपना वेट लूज़ करना चाह रहे हैं तो भी उसके लिए बहुत अच्छा होगा। इसका पानी पीते हैं बहुत लोग, और जो ये है chia seeds बहुत ही हेल्दी न्यूट्रिशियस होते हैं, वो हमें अपने इसे अपने डाइट में शामिल करना चाहिए।
The other thing is dahi. दही में हम लोग जानते हैं कि इसमें प्रोबायोटिक क्वालिटीज़ पाई जाती हैं, बहुत ही हेल्दी और न्यूट्रिशियस होता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है हमारे लिए। तो दही को हमें अपने डाइट में शामिल करना चाहिए, बहुत सारी बीमारियों से बचाता है ये, तो इसे अपने डाइट में शामिल करना चाहिए। The next thing is akharot. अखरोट को ब्रेन फ्रूट भी कहते हैं। इसके दो बातें होती हैं, पहली तो इसका जो अंदर से शेप होता है वो ब्रेन के जैसा होता है। The second thing is कि जो इस पर स्टडी करी गई है, जो इस पर कि इनकी क्वालिटीज़ के बारे में पढ़ा गया है, ये बहुत ही अच्छा होता है, दिमाग को बहुत अच्छा रखता है और इसकी न्यूट्रिटिव वैल्यू बहुत हाई होती है, तो इसे हमें अपने डाइट में शामिल करना चाहिए। अगर आपको जॉइंट्स में पेन वगैरह की भी दिक्कत है, लोगों को घुटने में दर्द होता है, तो आप अखरोट खा सकते हैं, ये काफ़ी हेल्पफुल होता है इससे दर्द से छुटकारा दिलाने के लिए। अगर आप इसका लगातार सेवन कर रहे हो तो फिर आपके दर्द में काफ़ी हद तक आराम मिलेगा। The next thing is मूंगफली। मूंगफली में कितनी सारी क्वालिटीज़ पाई जाती हैं। प्रेग्नेंट लेडी को बताया जाता है खाने के लिए क्योंकि इसमें फॉलिक एसिड पाया जाता है, इसमें आयरन पाया जाता है। मूंगफली में जिन्हें एनीमिया होता है, जिन्हें ब्लड की कमी हो जाती है, जिन्हें खून की कमी होती है, उन्हें डॉक्टर गुड़ के साथ मूंगफली खाने के लिए बताते हैं। तो मूंगफली जो होता है वो भी बहुत ही हेल्दी और बहुत ही न्यूट्रिशियस होता है, इसे अपने डाइट में शामिल करना चाहिए। The other thing is green vegetables. जो हरी सब्जियां होती हैं उसमें आयरन बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, विटामिन्स पाए जाते हैं उसमें बहुत सारे पाए जाते हैं, प्रोटीन्स पाए जाते हैं, तो हमें इसे अपने डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। ग्रीन वेजिटेबल्स बहुत ही हेल्दी और बहुत ही न्यूट्रिशियस होती हैं। मोस्टली लोगों को नहीं पसंद होती हैं ज़्यादा, पर जो आपको ग्रीन वेजिटेबल्स पसंद है, वैसे हरे पत्तीदार सब्जियां ज़्यादा आप खाएं तो बहुत अच्छा होगा आपके लिए। ठंडियों के मौसम में तो वैसे भी तरह तरह के साग मिलते हैं मार्केट में, लीफी वेजिटेबल्स बहुत सारी आती हैं, बहुत ऑप्शंस होते हैं लोगों के पास। तो जो आपको पसंद है आपको अपने डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही हेल्दी होती है। The other thing is कि जो गोभी की फैमिली के वेजिटेबल्स होती हैं, broccoli के बारे में पहले बता चुकी हूँ आपको कितनी हेल्दी और न्यूट्रिशियस होती है, क्योंकि इसमें फाइबर्स बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। गोभी की फैमिली के जो भी वेजिटेबल्स हैं इनमें फाइबर्स बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है, प्रोटीन बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है। तो ये दोनों ही बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूट्रिएंट्स होते हैं हमारी बॉडी के लिए। वेट लूज़ के लिए बता ही चुकी हूँ मैं, फाइबर बहुत अच्छा होता है, बहुत ही ज़रूरी होता है, तो हमें इसे अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। The other thing is कि हमें जो मैं इन फूड थिंग्स के बारे में बता रही हूँ, हमें इन्हें अपनी डाइट में शामिल करना है और हम देखेंगे कि हमें क्या फ़ायदा मिलता है इनसे। अगर आप इन 10 चीज़ों को, इन 10 फूड थिंग्स के बारे में जिसके बारे में मैंने बताया है आपको, आप अपनी डाइट में शामिल करते हो तो बहुत हद तक आपको सहायता मिलेगी बीमारियों से दूर रहने में। तो आपको इन्हें अपनी डाइट में ज़रूर ज़रूर शामिल करना चाहिए। और जो ये फूड थिंग्स हैं तो आपको एक दिन में एक तो खा ही सकते हैं। मतलब इन 10 फूड थिंग्स को मैं नहीं कह रही हूँ कि आपको 10 चीज़ें एक दिन में खानी है, लेकिन आप एक दिन में इसमें से एक तो शामिल डाइट में कर ही सकते हैं। जैसे आप बादाम है भिगो कर रोज़ डेली खा सकते हैं, आप सैलड में broccoli यूज़ कर सकते हैं या सब्जी में गोभी खा सकते हैं, आप अखरोट की 1-2 पीसेस खा सकते हो डेली। इससे अगर आपको घुटने के दर्द में भी बहुत हद तक आराम मिलेगा, बहुत फ़ायदेमंद होगा। जो broccoli होती है वो हार्ट के लिए वो बहुत अच्छी होती है, तो इससे हार्ट भी हेल्दी रहता है। और ये कोलन कैंसर, जो पेट का कैंसर होता है, उससे भी बचाती है, तो उसके लिए भी बहुत महत्वपूर्ण होती है, बहुत हेल्पफुल होती है। दही है, आप इसको रायते के रूप में खाइए, आप गर्मियों में लस्सी पी सकते हैं। तो ये कुछ कोई भी फूड थिंग्स ऐसी नहीं है कि जिसके जो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हैं। Green vegetables हम लोग खाते ही हैं, एक बार तो हमें अपने डाइट में आपको सुबह से लेकर शाम तक के एक बार रूटीन में तो आपको ग्रीन वेजिटेबल खानी ही चाहिए। तो कुछ भी जो भी मैं फूड थिंग्स के बारे में बताया उसमें बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव कुछ नहीं है कि आप इसे परचेज़ नहीं कर सकते, या आपको हर किसी को भी लेने में प्रॉब्लम है, या आप इसे अगर अपनी डाइट में शामिल कर रहे हो तो आपका बजट बिगड़ जाएगा। तो जिन चीज़ों को आप इजीली शामिल कर सकते हो उन्हें आप करो। बहुत से ऑप्शंस होते हैं, आप बादाम नहीं खा सकते, आप मूंगफली खा सकते हो, आप broccoli नहीं खा सकते, आप गोभी खा सकते हो। वैसे broccoli बहुत ज़्यादा महंगी नहीं आती है। तो जो भी चीज़ें आप इजीली अफोर्ड कर सकते हो, जो भी चीज़ें आप इजीली ले सकते हो। एक्चुअली बनाने का भी प्रॉब्लम होता है, बहुत लोगों को बहुत आलस आता है कि अपने लिए कुछ एक्स्ट्रा करने में। तो ये फूड थिंग्स वो हैं जिन्हें आप इजीली अपनी डाइट में शामिल कर सकते हो और इनका लाभ पा सकते हो। इनसे क्या फ़ायदा मिलता है वो आप देख सकते हो। कोई भी चीज़ का फ़ायदा देखने के लिए जब आप कोई दवा भी स्टार्ट करते हो ना, तो डॉक्टर 1, 2, 3 डोज देख के तब आपको फ़र्क महसूस होता है। इसलिए अगर आप अपनी डाइट में कोई भी चीज़, कोई भी थिंग इंक्लूड कर रहे हो, इन्वॉल्व कर रहे हो, तो आपको वेट करना होगा थोड़ा सा देखने के लिए कि हमें इससे क्या फ़ायदा मिल रहा है, क्या नहीं मिल रहा है। तो अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा। मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ आपको अपनी नई जानकारी के साथ, और ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहिएगा। Thank you, तब तक के लिए बाय बाय।